अज जो जान करी तो अडिनाल सांजी करन जा रहे हां वोजदा पूरा पता टिकाना दस्या जावेगा अते जिनल लोकानों अपनी अखी देखीते सिर्फ जगीन हुंदा है वो अज भी उते जा के तब तीश कर सकते ने अते जेकर कोई शाक गिला होवे वो भी उते जा के कड पेंड चोल्टी खेडी दी ए गल किसे एक व्यक्ती दी नहीं सगो पूरे पेंड दी है पेंड काफी वड़ा दे खोशाल है पेंड दे वेच एक वहत वड़ा ब्रोटी दा रोख है ए ब्रोटी दा रोख लगपग टाई के लिया दे वेच फैलिया होया है अते हून तक ए लगातार फैली जा रहा है ते रुकन दा नामों निशान नहीं है पेंडवाले दे मुतावक ए रोख लगपग टाइसो साल पुरणा है एक निक्केजे बीच तो शुरू होया ए पौदा आज टाई के लिए दा मालक बन चुक्या है ते शायद होर भी जमीन दे उते काबजा करेगा एवी अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये रेल गड़ी दे रास्ता भी बंद कर देवेगा ते इसनु को रोखन दी हिम्मत तक नहीं करेगा साब तो पहला आप एशडा इतियास जान देहां कि कीमे उग गया ते कीमे वदर्या है दस्या जानदा है कि इथे इस थाँदे उते बहुत समा पहला एक सादू रहनदा सी और एक तुना हमेशा थे जालदा रहनदा सी काफी लोकां दी थे मानता सी इक वार एक साने तो लंगया अते सादू कोड फर्याद कीती कि मेरी कोई लाद नहीं है सादू ने तो ने राख दिती अते कहा कि अपनी पत्नी नो खवा दिवी सादू ने ऐस पाश्ट कर दिता कि जेकर तीरी पत्नी एस नू नई वर्त दी ते इस राख नू बापेस ऐसे तूनी दे विज शोट जामी के ते होर ना सोटी सो कार जाके अपनी पत्नी नू और आख दियन दी कोशिश कीती पर उसने खांड तो साफ मुना करदता ते सादू दे कहनू सार और आख बापेस उसे तूनी दे विज सोटाया दस्या जान्दा है कि ये ब्रोटी दा रोख ओसे तो ने तो उग्णा शुरू होया है ते आज भी नहीं रोक रहा लोग एभी मांदेने कि शायद ओस राख दे वेच सादू वलो ब्रोटी दा कोई बीज देता होवे जेस कारण ए उग्णा शुरू हो गया सु आपां सारे मांदे हा कि रुखा नू कटना नहीं चायदा क्योंकि एक रोख सौसोख पर आपां लोग आपनी सू उलत करके इना रुखा नू कटना बांध नहीं कर दे ते कटी जा रहे हा पर इस पेंड़ दे वेच इस ब्रोटी नू कटना ता दूर इस नू कटन वारे स तोचन ते भी मौत ही मिल दी है इस रोख दी राखी एथे रहरे साप ते कोछा द्रिज शक्तियां कर दिया हन दस्या जानदा है कि जदो ये ब्रोटी वाद रही सी ता वादी होई एक नाल लागते खेत वाल फैलन लगी आते खेत के रन लगया खेत दे मालक ने इसनू रोकन दी कोछिश कीती अते इसनू कटना शुरू कर दता पर ओथे राखी करते सपा ने ऊसनू अपना शिकार बना लया तो उसे वो मारे आगया एस दा तेन्द एक व्यक्ति ने इस ब्रोटी ने रोकन दी कोशिश कीती सी जे इस ट्रैक्टर देना उसने इंज कीता सी उसे देन उस ट्रेक्टर दा राजपूरे दे कोल एक्सिरंट हो गया हाते ओ अपने आप ही पाल्ट गया जेस दा करण आज तक पता नहीं चल लिया ते ओ आदमी भी उत्थे मारया गया जित्थे ब्रोटी दी में जाड है उत्थे एक मंदर बनिया होया है जित्थे लोकां दी काफी शारदा ते लोक इत्थे सुखना सोख दे हन ते लंगर परंडा अरावी करौन देने इसे तरह एक बार इत्थे चोरां दे वलों इस मंदर दैक दरवाजा चोरी कारके लजान दी कोशिश कीती गई पर ब्रोटी दी हाथ तो बाहर लजा ही नी सके अते उत्थे कोज दूरी दे उत्थे सोख के चले गए दस्या जन्दा है कि उन्हों चोरा नूं किसे प्यानक चीज ने ड्रा के पजा दता सी होने ब्रोटी चारे पासे फैल दी जा रही है अते टाई के लिया दे उत्ते अपना कापजा बना चुकी है एक पासे किसे दी जमीन है अते उसते उत्ते भी एक कापजा कार चुकी है ते दुझे पासे रास्ता है अते ओवी रास्ता होन बांधी ही हो चुकिया है जेस तरफ होने वादरी है ओथे चारे पासे लोकान दी जमीन है अते रेलवे विपाग दी जमीन भी है पोस्तो अग्येक रेलवे लाइन भी लंग दी है जेस तेजी दे नाड ए वादरी है जाल दी ही ए रेल दा रास्ता भी रोक लवेगी अते इसनू कोई भी रोक नहीं सक पर शाशन दे वलो इसनू विरास्ती रोखदा दर्जद देता गया है अते इस दी सामसंबाल दा विवादा कीता गया है पर एक डार दे कारण एथो कोई भी एक पता नी तोड़ साकदा पेंडवालें दे मुतावक एथे कई तरह दे पांक्छी दे जानवर रहन दे जिमें साप मूर आते काफी परजातियां दे पांची भी साप पता इथे हजारां दी तदा दे विचान एक वार एथे किसने पेंड दे बेच लोकां दी पिछले 200 सालां तो बनी होई है अते होंड लोक इसनों दुरो दुरो देखन आ रहे ने तो अड़ा इस वारे की ख्याल है कि ये लोका दा आंध्य विश्वाच है जा फिर कोई सच्चाई जा फिर एक कोई चंग्याई वाल इशारा है कि रोक कोई पिवी होवे उसनों नुकसान ना पहुचाया जावे जे कर तुसी रोक नुकसान पहुचाऊंदे हो ता रोक तो अड़ा भी बुरा कर सकदा है अज ये हा कुछ संदेश देंदा है चोल्टी खेडी फतेगर सहब दा एब रोटी दा रोक तो अड़ा इस वारे की बिचार ह सानु कमेंट बॉक्स देवे जरूर लिखना